Hi guys, welcome और welcome back to my channel and welcome to another video. So guys, आज मैं शेयर करने वाली हूँ charcoal soap का रिव्यू, प्लस ये बताने वाली हूँ कि वो जो soap है क्या skinwhitening के लिए वर्क करता है या नहीं करता है, क्योंकि आपने बहुत सारे वीडियोस देखा होगा कि charcoal soap को बताया जा रहा है कि वो एक fainess soap है और उसको दो से तीन दिन अगर आप रेगुलरली इस्तेमाल करोगे तो आपका जो स्किन है बिल्कुल फेयर हो जाएगा। तो इस टाइप के कुछ क्लेम्स है। सो, आज हम वही देखने वाले हैं और ये भी बताऊंगी कि charcoal soap किस चीज़ के लिए बना है, आपको किस चीज़ के लिए उसका इस्तेमाल करना है, कौन से चीज़ों में वो जो है वर्क करता है एंड आपको कितने दिन में उसका रिजल्ट मिलेगा। मैंने अमेज़न से पैक ऑफ थ्री मंगवाया है, ये आप देख सकते हो अमेज़न से मैंने मंगवाया है और ये सारी सोप्स को मैंने ट्राई किया है, रेगुलरली सेवन डेज तक इस्तेमाल किया है, उसके बाद मैं आपको रिव्यू दे रही हूँ, ठीक है। सो अगर आप charcoal soap लेना चाहते हो या फिर सोच रहे हो सो इस वीडियो को कहीं से भी स्किप मत करना, ए टू जेड देखो। अगर आप charcoal soap लेना चाहते हो तो ये जो वीडियो है आपके लिए बहुत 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 ज़्यादा यूजफुल होने वाला है, ठीक है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और मुझे पहली बार देख रहे हो तो प्लीज रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसमें आपको क्लिक करना एंड उसके जस्ट बगल में आपको बेल आइकन दिख रहा होगा, उसको प्रेस जरूर करना ताकि मैं जो भी वीडियो डालूं सबसे पहले आप तक पहुंचेगा इस एंड सबसे पहले आप नोटिफाइड हो। चलिए वीडियो को ओके गाइस, तो सबसे पहले अगर मैं इसकी पैकेजिंग की बात करूँ तो आपको कुछ इस तरीके का पैकेजिंग में मिलता है। ये जो soap है आपको कुछ इस तरीके का मिलेगा। यहाँ पे मैंने मंगवाया है पैक ऑफ थ्री, तो मैंने एक soap को you know निकाल करके और सेवन डेज तक इस्तेमाल किया है। मैंने बैक से इस्तेमाल किया था इसलिए फ्रंट में जो उसका डिजाइन है वो खराब नहीं हुआ है, ठीक है। सो ये जो soap है इसका जो प्राइस पड़ा है मुझे वन ट्वेंटी फाइव रुपीज, अभी I think one thirty rupees के अंडर आपको मिल जाएगा। अगर मैं इसकी क्वांटिटी की बात करूँ तो आपको एक soap में हंड्रेड ग्राम मिल रहा है और तीन soap का आपको थ्री हंड्रेड ग्राम मिल रहा है, जो कि अराउंड एक soap अगर आप इस्तेमाल करना स्टार्ट करोगे तो आपका वन मंथ से ज्यादा चल जाएगा, डेढ़ मंथ तक चल, चल सकता है अगर आप उसको पूरे बॉडी पे भी इस्तेमाल कर रहे हो, ठीक है। सबसे अच्छी चीज ये होती है ये सारे सोप्स की, ये बहुत कम मेल्ट होता है, लाइक होता ही नहीं है और ये बहुत लॉन्ग टाइम तक चलता है। तो अब मैं आपको बता दूं इसका जो क्लेम है वो क्या है। तो ये आपके स्किन को बहुत अच्छे से क्लीन करेगा, डीप क्लींजिंग करता है और जिसकी वजह से अगर आपके फेस में रेगुलरली डर्ट पॉल्यूशन हो जाते हैं, अगर आप बहुत ज्यादा बाहर जाते हो उसके बाद आने के बाद स्किन जो है बहुत ज्यादा डल लगती है, तो उस टाइम पे अगर आप इसका इस्तेमाल करोगे तो आपका जो डर्ट पॉल्यूशन जो जमता है रोज वो नहीं जमेगा और बहुत अच्छे से डीप क्लींजिंग करता है। ये ऑल्सो अगर आपकी एक्सेस ऑयल होती है और जिसकी वजह से आपका जो स्किन है काफी ज्यादा ऑयली ऑयली सा लगता है तो उसको भी बहुत अच्छे से रिमूव करता है एंड ऑल्सो आपके टॉक्सिन को भी रिमूव करता है, ठीक है। ये ऑल्सो आपको 99% जर्म से प्रोटेक्ट करता है। अगर आपके बॉडी पे जर्म्स रेगुलरली होंगे तो आपका जो स्किन है, बॉडी है वो हेल्दी नहीं होगा या फिर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होते, होते ही रहेगा, जैसे कि इचनेस, इरिटेशन वगैरह होते ही रहेगा। तो 99% ये आपके जर्म्स को you know हटाता है और ये आपको प्रोटेक्ट करता है जर्म्स। ये ऑल्सो आपके स्किन को एक्सफोलिएट भी करता है और जिसकी वजह से अगर आपको regularly black heads white heads हो जाते हैं, रोज हो जाते हैं, तो उसको ये कम करेगा और ब्लैक हेड्स व्हाइट हेड्स नहीं आने देगा, ठीक है। तो इसका ये सारे क्लेम्स है और ये यही करता है।
सो, बहुत सारी वीडियोस में आपने देखा होगा कि ये जो है fairness soap as a fairness soap बताया जा रहा है और जैसे ही आप इसका इस्तेमाल करोगे आपका जो बॉडी है वो लाइटन अप करना स्टार्ट कर देता है। तो गाइस मैं आपको बता दूं ये जो soap है ये लाइटनिंग soap नहीं है। सो, ये जो soap है ये जस्ट आपके बॉडी को मेंटेन करके रखेगा और ये आपके स्किन को हेल्दी बना के रखेगा, उसमें कोई भी डर्ट पॉल्यूशन कुछ भी नहीं आने देगा और आपकी जो भी इचनेस इरिटेशन अगर आपको रेगुलर बेसिस पे होती है तो वो नहीं आएगी, या फिर कोई भी आ, कुछ भी ऐसा होता है तो वो नहीं आएगा, ठीक है। देखो नॉर्मल soap से ये soap क्यों अलग है, ठीक है। सो नॉर्मल soap में क्या होता है, बहुत सारे केमिकल होते हैं और जिसकी वजह से आपका जो बॉडी है वो ड्राई हो जाता है और जिसकी वजह से वो जो है डार्क साइड में चला जाता है, ठीक है। बहुत सारे soap में आपने देखा होगा जब आप इस्तेमाल करते हो धीरे धीरे करके आपका जो बॉडी है वो डार्क करना स्टार्ट कर देता है। बट ये सारे सोप्स में ऐसी बात नहीं है क्योंकि ये केमिकल फ्री है और ये बिल्कुल नेचुरल तरीके से बनाया गया है, होममेड है, तो ये आपके बॉडी को बिल्कुल भी डार्क नहीं करेगा। सबसे अच्छी बात ये है, ठीक है। और अगर आप नॉर्मल सोप्स यूज करते हो तो उसमें जो है क्या होता है, आपका जो बॉडी है वो ड्राई भी हो जाता है काफी ज्यादा, बट ये आपके बॉडी को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज भी करता है और साथ ही साथ आपके बॉडी को हेल्दी एंड मैनेजेबल बना के रखेगा। आपने देखा होगा charcoal पैक भी इस्तेमाल किया जाता है फॉर एक्सफोलिएटिंग। सो ये आपके स्किन को एक्सफोलिएट भी कर, करता है। मैं आपको बता दूं आपको वीकली एक्सफोलिएट करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि उससे क्या होता है, हमारी जो भी डेड स्किन सेल है, जो भी खराब स्किन होती है वो निकल जाती है उससे, ठीक है। सो अगर आप इसको रेगुलरली अगर फॉलो करोगे तो कितना अच्छा हो जाएगा कि आपका जो भी स्किन है आप उसमें डेड स्किन सेल वो नहीं आएगी और जो भी होगा वो हट जाएगा अगर आप इसका रेगुलरली इस्तेमाल करोगे। नॉर्मल जो सोप्स होती है उसमें वो बात नहीं होती कि वो आपके स्किन को एक्सफोलिएट भी करेगा, आपके स्किन को नरिश भी करेगा एंड आपको एक ग्लोइंग स्किन प्रोवाइड करेगा। तो नॉर्मल सोप्स में ऐसा नहीं आपको मिलता है, बट ये soap में ये है कि ये आपको ऑल इन वन है। ये जितना आपके स्किन को मेंटेन और हेल्दी करके रखेगा वो नॉर्मल सोप्स नहीं रखता है। आपने देखा होगा जापानीज और कोरियन लोग जो है वो charcoal का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, खास करके पैक्स हो गया या फिर सोप्स हो गया। सो, वो सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती हैं क्योंकि charcoal जो है हमारे स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। अगर आप इसको रेगुलरली इस्तेमाल करोगे तो आपको black black heads, white heads, dry skin, dull skin बिल्कुल भी नहीं होगा, एकदम इवन टोन स्किन लगेगा जैसे कि जापानीज और कोरियन लोग का होता है। सो, आप इसको बिल्कुल ट्राई करो, मैं आपको हाईली हाईली रिकमेंड करूंगी। मैंने सेवन डेज तक रेगुलरली इसका इस्तेमाल किया है पूरी बॉडी में और मैंने बहुत अच्छा इसका रिजल्ट दिखा है। स्किन बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर लगेगी, बहुत ज़्यादा इवन टोन लगेगा, बहुत ज़्यादा स्मूथ लगेगा स्किन जो है। और अगर आपको थोड़े थोड़ा दाने होते हैं बॉडी पे, बहुत लोगों का होता होगा, सो वो भी नहीं आएगा। ऑल्सो अगर आपके थोड़े बहुत दाग धब्बे हैं तो उसको भी ये बहुत हद तक कम कर। charcoal soap कोई fainess soap नहीं है, ये हमारे स्किन को कहीं से भी फेयर नहीं बनाता है, कहीं से भी स्किन लाइटनिंग का काम नहीं करता है। बट गाइज नॉर्मल soap से ये जो soap है वो बेस्ट है और आपको इसको बिल्कुल ट्राई करना है चाहिए। अगर आप एक नॉर्मल you know soap ढूंढ रहे हो जो कि बजट फ्रेंडली भी हो और बहुत सही हो, हेल्दी बना के रखे, ग्लोइंग बना के रखे एंड इवन टोन स्किन रहे, बिल्कुल मैनेजेबल रहे, तो आप इसको बिल्कुल ट्राई करो। रेगुलर बेसिस के लिए बहुत अच्छा है। और मैं आपको बता दूं नॉर्मल सोप्स में केमिकल होते हैं, बट ये बिल्कुल केमिकल फ्री है, कोई भी केमिकल इसमें नहीं है, तो हमारे स्किन के लिए बिल्कुल सेफेस्ट साइड में हो जाता है। सो, इसका मैंने पैक ऑफ थ्री मंगवाया है एंड मैंने इसको सेवन डेज तक रेगुलरली इस्तेमाल किया, बहुत मुझे अच्छा रिजल्ट मिला है। सो, मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगी कि आप ये सारे सोप्स को इस्तेमाल करो, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। रेगुलर बेसिस के लिए ये जो सोप्स है बिल्कुल बेस्ट है। और अगर आप इसको फेस पे भी इस्तेमाल करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, बट थोड़ा सा पैच टेस्ट करने के बाद ही इस्तेमाल करें। यहाँ पे लगा करके थोड़ी देर के लिए देख लेना है, अगर आपको नॉर्मल सा लगेगा तो आप इसको रेगुलरली फॉलो कर सकते हो, ठीक है। ये कहीं से भी आपकी स्किन को, बॉडी को ड्राई आउट नहीं करेगी, तो ऐसा नहीं है इसको यूज़ करने के बाद आपको एक मॉइस्चराइजर यूज़ करना है। ऑल्सो आप अगर बाहर भी जाते हो तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। ये जस्ट मेंटेनेंस के लिए है, अगर आप एक मेंटेन के लिए कोई soap ढूंढ रहे हो तो ये जो है ये बेस्ट ऑप्शन होने वाला है, ठीक है। सो ये आप बिल्कुल ट्राई करो। charcoal बहुत अच्छा होता है बॉडी के लिए, मैं बार बार यही बोल रही हूँ, सच में बहुत अच्छा होता है, ठीक है। सो ये इसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहीं से आप लेना एंड वहीं से बाय करो, वहीं से मैंने भी मंगवाया है और बिल्कुल अच्छा आया है। सो, या यही आज का वीडियो एंड I hope आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आप charcoal soap लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो, बट fainess के लिए ये जो है वर्क नहीं करता, जस्ट जो चीज़ मैंने बताया उसी के लिए ये वर्क करता है। सो, या यही आज का वीडियो एंड I hope आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और मुझे पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपको नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसमें क्लिक करना है एंड उसके जस्ट बगल में आपको बेल आइकन दिख रहा होगा, उसको प्रेस जरूर करना ताकि मैं जो भी वीडियो चालू सबसे पहले आप तक पहुंचेगा इस एंड सबसे पहले आप नोटिफाइड हो। चलिए मिलते हो अगली वीडियो में, चलते बाय बाय। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आप लोग बार बार भूल जाते हो, कर लेना। बाय।